बातकरन वाले हैं मारकेट के बारे और मारकेट अधीर में बात करें तो काफी जब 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 ड़र सब्डेट के आरे हैं, जिसका सामने डियाईज ने एक हजार 20 करोड के आसपास की खरीदारी करी है तो यहां आप एक चीज़ notice करो FIS ने पिछले trading session में अच्छा खासा momentum चीज़ किया था आज की दिन इनकी जो खरीदारी है वो काम है compared to और डियाईज ठीक है यह पहली जीज़ दूसरी जीज़ यह है कि देखो अब जो nifty है ठीक है वो काफी एक important level के पास है 26,000 के mark level के पास है और वहां formation भी bull candle का किया है ठीक है मतलब अभी भी जो momentum है ना वो वहां closing एक bull side की देखनी को मिली है पर उससे पहले उससे पहले काफी कुछ बड़ी updates निकल किया रही है जिसका effect आगे भी हमें देखने को मिलने वाला है जिहां दोस्तों अब आप पूछोगे कि भी यह यह बाई साब है कौन ठीक है तो सबसे पहले आप यह समझ लो कि यह जो बाई साब है वो है federal reserve bank of Minneapolis के अध्यक्स जिनका नाम है निल कासकरी ठीक है इन्होंने आज स्वांवा 50 BPS का यह अब मार्केट के उपर काफी important रहने वाला है और इनका कहना यह है कि यह जो नीन है वो सही है अपने मार्केट में देखा होगा काफी कुछ खबरे काफी कुछ राइता फिल रहा है अभी मार्केट में कि हो सकता है कोई recession की खबरे आये कोई बड़ा crash आ सकता है बह इनका समर्थन करते है और इन्होंने बताया है कि यह जो नेने है वो सही बेटता हुआ देखने को मिल रहा है दूसरी तरफ मार्केट खतम होने के बाद एक और रिपोर्ट सामने आई और जिसमे फोरेनर्स का जो derivative जो bet था वो record हाई कर दिया है इंडिया में कितना हुआ है 11 116 billion dollars ठीक है यह काफी बड़ी चीज निकल के आ रही है कि भाईया एक तरफ हमारे पूरे global market में ठीक है पूरे global market में अगर हम देखे तो momentum अगर हम देखे तो इंडिया में FIS है वो काफी अच्छे से perform करते हुए देखने को मिल रहा है ठीक है तो एक data आया हुआ है जिस तरी केसे जो Friday को जो momentum देखने को मिला था 14,000 करोड का जो buying momentum हमें देखने को मिला FIS का तो उसके बाद यहां global fund जो चला है ठीक है उसमें derivatives जो momentum देखने को मिला है उसमें 116 billion dollar तक मतलब यह record high तक market में चला गया है ठीक है और यह Bloomberg के हवाले से खबर आती हुई देखने को मिल रही ह अब एक चीज़ आप मार करो के एक तरफ FIS है जो बर बर के Indian market में माल उठा रहा है ठीक है दूसरी तरफ retail बैठा है खबरे सूच के कि हो सकता है market का valuation high है ठीक है DIS हो सकता है आगे चलके थोड़ा खतम करें अपने liquidity सारा खेल है ना वो liquidity का है अभी ठीक है market में जब तक liquidity रह ठीक है जब liquidity गई समझ लो retail उस level के ऊपर trap होगा जिस level के ऊपर liquidity खतम होगी तो हमें हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना है बड़े players के ऊपर ध्यान रखना है FIS अभी जिस तरीके से momentum कर रहा है तो हमें इनके ऊपर थोड़ा ध्यान रखके चलना है दूसरी तरफ एक report यह भ transaction लग रहा है उसमें सेवी ने एक बहुत ही बड़ी report निकाली है और इस report में यह ख़बर निकल के आ रही है कि 1.1 crore traders lost 1.8 lakh crore in 3 years ठीक है मतलब सेवी का साफ कहना है कि 1.1 crore ठीक है इतना 1 crore traders lost करते हैं 1.8 lakh crore मतलब आप समझ लो कितना F&O में मतलब वो चल रहा है ठीक है अब इसमें भी यह बताया गया है कि देखो सेवी ने जो report निकाली है उसमें 73 lakh individual F&O traders lost money in 1st FY24 ठीक है यह आप समझ सकते हो कि मतलब व्यक्तिकत रूप से भी 73 lakhs F&O traders lost में है ठीक है अब यहाँ जो 90% का अकड़ा था ठीक है वो 91% हो गया है ठीक है तो देखो basically चीजे क्या है पता है मैं आपको एक चीज बताओ अभी जो भी चीजे है ना ठीक है मैं मेरा ऐसा मानना है कि जब तक traders को ठीक है जो भी market में बंदा पैसा लेके आता है उसको knowledge नहीं है पहली ची बहुत ही dark reality बता रहूँ ठीक है अगर आप knowledge के without knowledge के FNO में आओगे तो आपका loss होना 90% हो जाएगा कि हाँ भईया आप loss करोगे ठीक है ना सारा खेल knowledge का होता है ठीक है और यहां हम यही try करता है मेरा हर एक वीडियो में मैं पूरे तरीकी से आपको सिखाने के try करता हूँ क् कि अगर समझ लो कि एक दिन में एक लाख बंदे आते है ठीक है एक लाख बंदे देखे उसमें से भी सपूस्थ दस बंदे only दस बंदे भी सीख गया ना भई ठीक है तो भईया हमें खुशी होगी सही चीज यह है कि अगर से भी को कुछ भी रोपना है लोगों को loss करने से तो उनको कैसे भी करके सबसे पहले जो retailer आता है नया उसको कैसे भी करके educate करना चाहिए ठीक है तभी वो लोग market में कुछ सीखेंगे कुछ sustain करेंगे वरना किया है भईया वही घिसा पीटा ग्यान चलेगा कि पहले course खरीद लेना है उसके बाद उसको implement करना है उसके बाद आ आपकी यही होती है कि आप जो knowledge लेके आना चाहिए ना वो knowledge मिलता नहीं है सही direction में नहीं मिलता तो basically आपको अपने report को जो कुछ भी चलता है चलता रहेगा पर मैं आपको कहता हूँ कि असली जो ग्यान मिल रहना उस ग्यान के उपर आपको follow करना है ठीक है ग्यान काफी यह level पर थोड़ा ध्यान देना है 1,80,000 यहाँ position है 26,000 की strike price के उपर 2,80,000 position है उसके बाद 26,200 के पास भी 2,00,000 position बनती हुई देखने को मल रही है ठीक है अब यहाँ put side का data देखो यहाँ एक चीज़ आप मार करो 25,600, 25,700, 25,800, 25,900 इसमें 25,700 के उपर 2,80,000 पोजिसन है और 800 के उपर 2,30,000 है तो यहाँ put writers ने अच्छी खासी position बना के रखी है देखो momentum label के बारे में बात करे अभी market थोड़ा dull है फिर भी मैं बताने के ट्राइ कराओ तीक है आपको पता है market कैसा dull market है इसमें momentum लेना मतलब खत्रा उठाने की वाली बात हो जाती है तीक है फिर भी बूलाओ कि 25,900 का जो level है उसके उपर थोड़ा हमें ध्यान रखना है ये एक momentum level है यहाँ momentum बिल सकता है मतलब क्या है इसके नीचे जीतना रहेगा उतना market में pressure बनता रहेगा इसके उपर रहेगा chances high होंगे 26,000 और 26,000 उपर के जाने के तीक है तो सारा खिल इस level का रहेगा बुल्स और बीर्स का दोनों का नजर इस level के उपर रह सकता है कलके trading session में अब call side की position bank nifty में देख लेता है तो यहाँ 54,000 के उपर 1,25,000 है उसके बाद यहाँ छोटी छोटी position बनी है तीक है other side अगर हम देखे put side का data तो यहाँ 54,000 के उपर 1,40,000 position है उसके नीचे यहाँ 90,000 position है तो इस level के उपर भी थोड़ा बहुत हमें द्यान रखना है तो 53,000 930 का level यह थोड़ा हमें दिमाग में रखना है इस level के उपर market रहेगा बुल्स कंट्रोल करते हुए देखने को मिलेगे इसके नीचे जैसे market आना start करेगा sustain करना शुरू करेगा उसके बाद BRS का control होता हुए देखने को मिलेगा यह काफी neat and clean तरीके से मैंने समझाया अब सीधा चलते है चार्ट पे चार्ट पे जाने से पहले मैं आपको एक request कर देता हूँ वीडियो को like करना भूल गया हो like जरू कर देना comment करना analysis कैसे लग पस करिएगा ठीक है one by one में आपको समझा रहा हूँ क्या हो रहा है ठीक है सबसे पहली चीज यहां ठीक है 19 तारिक को पिछली 19 तारिक को यहां निफ्टी ने इस resistance को face किया था जहां से समझना काफी interesting चीज सामने आ रही ठीक है उसके बाद गर आप देखेंगे यहां आप तो यहां 20 तारिक को भी almost यहां इस trend line को face किया था उसके बाद यहां से market में क्या आया था selling आया था ठीक है market में एक बड़ा volatility के साथ selling pressure हमें देखने को मिला था अब उसके बाद यहां फीड से आप देख सके हो market में फीड से एक rounding bottom structure बना उसके बाद फीड से यहां आज की द trend line को follow करता रहा और पूरे दिन पूरे दिन अगर आप देखे तो निफ्टी फीर से इसी structure को trend line follow करना है उसके बाद फीर से grounding bottom create करना है उसके बाद फीर से उसी trend line को touch करने market को जाना है ठीक है यह सिल सिला अगर आप देखेंगे तो पीछले काफी time से आपको देखने को मिले देखो यहां almost 3 trading session से ना आपको continuously यह system होता हुआ देखने को मिल रहा है देखो यहां से ऐसे गया उसके बाद यहां आया फिर से नीचे उसके बाद फिर गया फिर गया और फिर नीचे अब यहां market almost यहां closing करके बैठा है ठीक है ना पहले आपने यह structure समझ लिया अब देखो बड़े players जो है ठीक है जो big players है ना वो क्या सूचेंगे ठीक है वो सूचेंगे यह कि retail इसको head and shoulder inverted head and shoulder pattern trade करके यहां entry मारेगा क्यां से समझना काफी interesting चीज़ बता रहो ठीक है अगर nifty को ठीक है bullish set जाना है तो सबसे पहले आप यू समझो 35-930 के पास तो खड़ा है ठीक है और नया trend शूरू करना है तो market को कैसे भी करके इस level को पार करना पड़ेगा 26,000 से लेके 26,100 की range में ठीक है तो यहां कौन बेठा होगा आपको साफ पता चलना जाए चाहिए कि यहां बेठा होगा seller कौन बेठा होगा option seller बेठा होगा मतलब यहां चीज यह है कि देखो अभी इन लोगों ने scenario क्या create किया है देखो अभी जो लोग call लेके बेठे होगे ठीक है जो लोग suppose यहां यह range में suppose देखो यहां कल की trading session में जिन लोगों ने call hold करी होगी 25,800 की 23,000 समदना ठीक है 25,800 की जो call वाला player होगा बंदा होगा ठीक है वो morning में profit में रहा ठीक है उसके बाद उसको सिर्फ और सिर्फ वही momentum देखने को मिला पूले trading session तक ठीक है तो यहां अभी profit चल रहा है न वो दो call का चल रहा है 25,800 और 25,900 की call वालो का ठीक है option buyer की बात कर ठीक है अब seller बैठा है न option seller वो सबसे ज्यादा focus करेगा इस level के उपर 26,000 के level के उपर यहां यह call को write करना श short करना शुरू करेगा ठीक है और 26,100 के call को short करना शुरू करेगा ठीक है तो अब हमारे पास यहां option buyer की range आ चुकी है 25,900, 25,800 ठीक है और यहां option seller की range आ चुकी है 26,000 और 26,100 ठीक है अब यहां almost इसके बीच में market खड़ा है ठीक है तो nifty के पास कैसे भी करके 70 point है market को decide करना है किस चीज तरफ चाना है उसको या तो उसको इसके पास यहां से इस trend lane को touch करवाना पड़ेगा final यह touch हो सकता है ठीक है अगर market यहां sustain कर लेता है तो उड़ेगा otherwise यहां से अच्छे से वो लोग try करेंगे पटकने की यहां तक कहा तक यहां तक 25,800 तक अगर market इधर आता है तो यह चीज त्यान रखना ठीक है मैं बता रहा हूँ 200 से 300 point की बात कर रहा हूँ nifty में ठीक है तो कैसे भी करके अगर market को bullish set जाना है तो 26,100 के उपर जाना पड़ेगा तभी वहां कुछ momentum आएगा otherwise उपर जाने के बाद अगर 26,000 को कारता है तो सीधा वो level को touch करवाने के try करेंगे अब देखो यहां एक चीज और मैं बता रहा हूँ levels में आपके साथ discuss कर रहा हूँ सबसे पहले यह level समझ लो देखो यहां से आज की trading session में यहां बार-बार इस resistance line को nifty ने face किया है तो यहां बार-बार market में यहां एक resistance आया है यहां अगर आप तो यहां एक trend line निकल के आ रही है उपर से एक resistance निकल के आ रहा है अब देखो यहां market में यह जो structure बनाया है यहां यह काफी important चीज है इस चीज का धियान लगना है देखो market में अगर 25,850 के level को काटता है ठीक है निफ्टी अगर 25,850 को काटता है तो यहां से market में एक selling momentum दे है ठीक है market में selling आ सकती है तो यह जो range है ना 25,850 और 25,880 यह एक most important range है ठीक है हमें follow करना है 25,850 क्यों क्योंकि इसके नीचे थोड़ा selling pressure मेरे ख्याल से देखने को मिल सकता है ठीक है बुल्स को कैसे भी करके इस range को halt करना पड़ेगा 25,880 अगर इसके नीचे जाता है तो फ सिर्फ यहां से यहां तक का target आपको nifty में देखने को मिल सकता है ठीक है अब यहां अगर आप देखेंगे तो पहली बार यहां एक seller आया था ठीक है उसने try भी करी वो success भी हुआ दूसरी बार closing closing होते होते यहां फिर से एक बार seller ने try करी है तो almost you समझ लिजे कि 20-30 point में यह हां थोड़ा seller ने mount किया है try किया है अब देखो market अदर इसके ऊपर open भी हो जाता है या तो breakout करता है तो यहां से 26,000 का target open होता हुआ देखने को मिलेगा ठीक है क्या 26,000 का target open होता हुआ देखने को मिलेगा पर वहां में एक चीज़ बताना चाहता हूं देखो 26,000 के level के ऊपर market उड़ेगा भी ठीक है तो भी 26,000 80 के आसपास ठीक है 26,000 80, 26,100 तक market यहां से जा सकता है ठीक है 26,000 के ऊपर त्यान से समझना अब अगर इस level के आसपास आता है न ठीक है तो aggressive मेरे ख्याल से buying momentum में नहीं जाना चाहिए क्यों क्योंकि यहां फिर जो seller का जो zone है वो seller active होता देखने को मिलेगा ठीक है मेरे ख्याल से फिर वहां से market में एक बार वो पूरी try करेंगे कि market को 26,000 के नीचे रखे ठीक है तो फिर इस range के आसपास इसके थोड़ा ऊपर सेड़ यह थोड़ा न आपको समझना है कि यहां इसके आसपास इसके मिलता है तो फिर थोड़ा aggressive buying की set जाना मतलब risk की रहेगा इस जिसका ध्यान रखना है तो मैंने आपको level proper दरीके से समझा है अब देखो यहां एक चीज़ और बताता हूं market यहां से गिरा यहां से आया उसके बाद यहां गया है अब market अगर यहां से इस type का भी structure बनाता है तो भी यहां से एक breakout के होने के chances है पर शर्त यह है कि यहां 25-900 का जो level है वो intact रहना चाहिए और उसके नीचे 25-880 का जो level है वो intact रहना चाहिए ठीके इसके नीचे पहला sign मिलेगा beer activity का nifty 50 में अब देखो अगर कुछ भी confusion रहता है levels के बारे में तो देखो मैंने description box में telegram का link दिया है इस चीज़ का ध्यान र channel से के साथ जूड़ना है telegram channels के साथ तो देखो description box में उसका link दिया है वहाँ definitely join कर लेना क्योंकि वहाँ आपको live market में आपको data मिलेगा free में ठीके कहां कितनी position बनी है वो भी आपको free में देखने को मिलेगा और कुछ levels भी अगर कुछ भी discuss करने है तो वहाँ मैं share करता रहता हूँ post करता रहता हूँ और जिसका 50,000 से भी ज्यादा लोग उसका फाइदा उठा रहा है तो क्यूं आप ना क्यूं miss कर दे ठीक है यह चीज़ काफी important है अगर आपको कुछ support चाहिए live market में बिल्कुल free है कोई भी premium service नहीं कोई भी paid group नहीं कोई भी paid course नहीं कुछ भी नही अगर आपको कुछ सिखना है reality में तो वहाँ बिल्कुल चूट जाना तो वहाँ make sure जल्दी चूट जाना है अब देखे bank nifty के बारे में बात करते हैं bank nifty के बारे में बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ भी एक structure आपको सामने देखने को मिलेगा 19 तारिक को य यहाँ से round in bottom बना के फीड से एक यहाँ से again उसको company handle में convert किया और यहाँ से breakout करने के बाद फीड से यहाँ एक trend lane को follow किया ठीक है उसके बाद फीड से अगर आप देखेंगे market इस range में bank nifty इसी range के आसपास hold करता हुआ देखने को मिला है ठीक है तो basically अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ देखो पहली बार तो seller यहाँ active हुआ था इस चीस का आपको धियान रखना चाहिए ठीक है यहाँ एक बार seller active हुआ था इस zone के आसपास यहां से समझना ठीक है अब market में यहाँ गर आप देखेंगे ना volatility काफी अच्छी आ जा रही इसके आसपास इस range के आसप nifty का level जब तक bank nifty में यह level intact है तब तक तो मतलब bulls try तो करेंगे क्योंकि इनके सारे SL size इसी के आसपास होंगे इसी range में होंगे ठीक है अब यहाँ से market इस trend line को follow कर रहा है market यहाँ से इस तरीके से जा रहा है bank nifty ठीक है अब अगर market को उपर जाना है bank nifty को तो इस structure को break करना पड़ेगा और यहाँ है call writers का zone ठीक है कौन बैठा है call writer बैठा है ठीक है writer बैठा है call writer मतलब यहां seller बैठा है basically ठीक है तो seller जब तक active है तब तक buyer जो है ना वो मतलब panic में रहेगा ठीक है मतलब उसको वो confused रहेगा कि यह breakout करेगा या नहीं या कोई फिर से घुमा देगा market इ देखो यहां से basically यह चीज है कि अगर market इस level को break कर लेता है 54,200 के उपर sustain कर लेता है ना थीक है तो फिर यहां से आपको यह journey होती होई touch होई देखने को मिलेगी suppose 300 का भी target 100.00 उपर 100.500 उपर आ सकता है यहां ना थोड़ा alert रहके काम करना है कौन सी range में 54,400 54,500 यहां थोड़ा alert रहके काम करना है क्यों क्योंकि यहां थोड़ा data इस तरीके से बनता हुआ शुरू हुआ है कि यहां market में seller zone बनता हुआ देखने को मिल रहा है basically आपने समझ लिए अब कुछ levels के बारे में बात करते हैं अब लेवल्स के बारे में बात करें तो यहां सबसे पहली चीत तो यह है कि आपको यह देखना है कि market अभी जी structure में देखना मार्केट थोड़ा सांस लेता हुआ देखने को मिल रहा ठीक है basically अगर आप देखेंगे देखो market यहां चल तो रहा है अप्ट्रेंड में पर ज्यादा कुछ momentum आपको देखने को ने मिलेगा ठीक है ना छोटे छोटे momentum के साथ ही अप्ट्रेंड में गया ठीक है मतलब जो strong bullishness होना चाहिए वो न 50 को इसको breakout करना पड़ेगा अगर इसको breakout करता है ना तब भी कुछ बात बनेगी अगर इसको breakout कर दीता है कितना भी जाए ठीक है मैंने आपको बता दिया 54,500 के आसपास जो call writer जो है वो bet है है ठीक है तो वो पूरी एक बार try तो करेंगे ठीक है मैं आपको एक level बता रहा हू 54,475 यह level काफी important बन सकता है bank nifty में क्यों क्योंकि market अगर इसके उपर जाता है और उसके बाद इसको काटता है इस level को 54,475 को तो यहां से जो मेरा जो view है वो ऐसा है कि market में यहां से एक बार selling pressure आ सकता है और अच्छा खासा selling pressure आ सकता है तेक है उसमें minimum यू समढ़ लिए 100 से 200 points का momentum आएगा ठीक है इतना तो momentum हो सकता है ऐसा मेरा मनना है ठीक है तो इस structure के उपर मेरा ये view है ठीक है अब आप पुछोगे कि sir यह नीचे का क्या खेल है तो नीचे का खेल भी मैं बता देता हूँ देखो यहां जब तक market इसके उपर है 53,800 के उपर तब तक market में bulls जो है वो हर एक dip को उठाएंगे देखो यहां डीप आया ना dip को उठा लिया यहां डीप आया उठा लिया यहां डीप आया उठा लिया ठीक है यहां हर एक dip को देखो यहां भी डीप आया था उठा लिया फिर से ठीक है इस type का structure देखने को मिला है क्योंकि यहां इन लोगों का interest ह असली जो खेल है ना वो दू है थोड़ा पर फिर भी मैं बता देता हूँ यह जो लेवल है ना इस लेवल के नीचे 53,537 इसके नीचे मार्केट आता है तो यहां से जो बियस है उसकी ग्रिप आती हुई देखने को मिल सकते है क्योंकि इसके नीचे 53,500 एक स्ट्रॉंग सपोर अगर इसके नीचे जाता है तो यहां से एक सेलिंग प्रेसर मांट हो सकता है तो बुल्स पूरी ट्राइ करेंगे मार्केट को 53,800 के उपर रखने की अगर आता भी है तो भी ट्राइ करेंगे मार्केट को यहां से उठाने की अगर मार्केट इसके नीचे रहा तो समझ लो ए अब देखें फिन निफ्टी के बारे में बात करें तो यहां जो structure चला है उस structure पर यहां बार-बार market support लिता हुआ देखने को मिल रहा है अपर सैड में यहां बार-बार एक resistance आता हुआ देखने को मिल रहा है अब यहां scenario यह है कि कैसे भी करके या तो इसको इस support से निकलना सिंपल सी चीज है तो देखो यहां से window तो बेजिकली देखो दोनों साइड आपको सबसे पहले एक range बता देता हूँ नेचे की सैड 24,840 की range open है और उपर की सैड 25,80 की range open है यह चित ध्यान रखना है तीक है अब यहां 25,000 का जो level है यह एक fin nifty में most important level है 25,000 के उपर market रहता है फिन निफ्टी अगर काटता है तो एक बार momentum आपको यहां से यहां तक देखने को मिल सकता है 25,000 60,80 के आसपास त्यान से समझना ठीक है अब मेरा जो view है न वो यह है कि देखो 25,80 के नीच आसपास seller पूरी try करेंगे 25,80 25,100 के आसपास ठीक है तो अगर market फिन निफ्टी यो है वो इस लिवल के आसपास आता है तो वहां से seller है वो selling करता हुआ देखने को मिल सकता है market में एक pressure mount करवाने के try करी जा सकती है तो उसके बाद यहां से यह भी एक हमें momentum चीज़ करने को मिल सकता है ठीक है downside की range देखो यह open होती हुई मेरे को लग रही है कि market में यह range भी सकती है ठीक है market अभी खड़ा है 100.00 उपर फिन निफ्टी पर मैं कहता हूँ कि इस range को भी एक बार फिन निफ्टी रिस्पेक्ट करना चाहिए ठीक है 24,840 के उपर या इसके आसपास ज्यांसे समदना ठीक है अगर market 25,000 के नीचे रहेगा ना जितना 25,000 के नीचे रहेगा उतना 24,840 की विंडो उपन हो जाए ठीक है जितना इसके नीचे रहेगा market उतना market में pressure mount हो सकता है और यहां तक market की विंडो आ सकती है ठीक है तो यह चीज़ काफी important है इस level पर भी हमें ध्यान रखना है देखो 24,840 के नीचे अगर फिन निफ्टी आता है तो फिर यहां से जो beer है ना beer वो beer cartel जो है वो active होते हुए देखने को मिल सकते तो इस चीज़ का ध्यान रखना उसके बाद market में क्या होगा 35,000 के call पर writing होना शुरू हो जाएगी 24,900 के call के उपर writing होना शुरू हो जाएगी फिर उसके बाद अगर market इसके नीचे रहा तो यह जो label है वो उनका गड़ बन जाएगा seller का इस चीज़ का ध्यान रखना है तो bulls को कैसे भी करके यह level sustain करना जरूरी है 24,900,25,000 का level क्योंकि उनको भी पता है bulls को कि अगर यह हम इसके नीचे गए तो फिर beer इस level के उपर आ जाएगे तो फिर हमें थोड़ा दिकत हो सकता है तो इस तरीके से market क behavior मैंने समझाया तेकनिकल कैसे करते है वो मैंने आपको समझाया levels भी मैंने आपके साथ share की कुछ psychology भी मैंने आपको सिखाई तेकर यह वीडियो में अगर आपको कुछ भी कुछ भी एक अच्छी learning लगी तो make sure guys आपको सिर्फ और सिर्फ एक like button दवाना है तेकर और कुछ करन नहीं है ना तो मेरा कोई premium service है ना कोई मैं आपको बोल रहा हु कि मेरा course खरीलो ना तो मैं आपको बोलता हूं कि मेरा कोई प्यडिक यह फला ना धिमक ना बो खरीडो मैं सिर्फ एतना कहता हु कि भाया like करो motive मिलेगा इसमें कोई like करने पैसा न ही मिल जाता simple की छीज थीज है फिरे फ्री होता है आपका भी पैसा नहीं लगता है तो हमें भी मिलता है तो इस चीज का ध्यान लगना दो उससे क्या होता है मुझे पता चलता है कि हां ये लोग पसंद कर रहे हैं, यसा ज्यान पसंद कर रहे हैं, तो मैं और प्रोवाइड करने की ट्राइकर दोगा, अगर मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, ये गलत है, ठीक है, ये अच्छी बात बोलना गलत है, तो फिर वो वही हवा हवा वही बाते बोलना शुरू करो दूसरों की तरह तो फिर मैं वह शुरू करो दौन वरी ठीक है तो थोड़ा लाइक करो यार ठीक है लाइक करो शैर करो सब्सक्राइब करो पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना ठीक है और लाइव मार्केट के चैनल को लिंक दिया है यूट्यूब चैनल का वहां भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि वहां फिर हम लाइव आने वाले हैं और लाइव आएंगे तो फिर वहां तहल का मचाएंगे यह चीज़ धियान रखना फिर आपको लाइव मार्केट में बहुत कुछ सिखने को मिले बिलकुल फ्री में ठीक है तो वह मिस मत करिएगा मिलते अगले विड़े में चाहें जाएंगे